तो भाया सुरू गरें आपकी पढ़ाई को रंगीन बनाने आ गए हैं तो तो आज हम लोग बात करने वाले हैं डिसीजन सपोर्ट सिस्टम डि एसस की इसके पहले हम लोग ने जी डि एसस की बात कीती है उसके ही जैसा कि ग्रूप में बैठके एक जगह पे सामने कंप्यूटर होता है एक प्रोजेक्शन स्क्रीन होती है जहां पे हम लोग कंपनी की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं लेकिन इसमें आर्टीफिशल इंटेलिजन्स और आ गया है एक कंप्यूटर हो फूंटीब हो गया है हम दो स्मार्ट है ने हम da çok cane नальном फीसे कर देटा आया जहां में क्या प्ररसादियां भुत बढ़ी हो जाता है हमाल लीजे मुबाइल में खत्राबी अगए हम दूसरे मुबाय से क्या करते हैं कंप्यूटर सच्छ करते तो आर्टिविशल इंडिलिजेंस बता देता है हमको, कंप्यूटर के इंदर होता है, या जहां भी सर्च किया है, कि क्या प्रॉब्लम आई होगी, कैसे कैसे ठीक होगी, क्या क्या स्टेप्स होगे, प्रोसीडर सोगे, सब समझा देता है, हमको उसके बारे में नौलज नहीं था, वो अपने माप से इंप्लिमेट करके बता लेता है, इसी तरीके से, जब किसी कंपनी में कोई प्रॉब्लम अकार होती है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, हम लोग एक टीम बनाते हैं, इंप्लॉईज की, मैनेजर्स की, गोल्ड मेंबर्स की, जो पार्टिसिपेट करते हैं एक रूम में, जहाँ प्रोजेक्शन होता है, जहाँ पर और हम लोग के सामने कंप्यूटर्स होते हैं, वहीं पर जब प्रॉब्लम सॉल्व की जा रही होती हैं, जो डिसीजन सपोर्ट सिस्टम में, जो हमारे पास कंप्यूटर होते हैं, वो थोड़े से एडवांस होते हैं, उनमें आर्टिफिशल इंट्रिजेंस होती है, जो हमारे डेटा को ग्राफिकली दिखाती है, उसके क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं, उनको भी सज़ेश्ट करती है, या फिर अगर कोई भी कंपणी मेंबर किसी सॉल्यूशन को सज़ेश्ट करता है, तो उसको भी उसी टाइम इंप्लीमेंट करके दिखा देती है, यह होता है हमारा main decision support system, अब हम लोग बात करते हैं कि इसमें होता क्या-क्या, मतलब main जो इसके characteristics है, इसके types है, इसके components है, तो सबसे पहले अब लोग बात करते हैं इसके characteristics की, improve efficiency and decision making, इसका इस्तमाल करने से, जो हमारी छमता होती है, वो बढ़ जाती है, साथ ही साथ बढ़िया decisions आते हैं, internal interpersonal communication, आपस में बात करके दिखा सकता है, अपने ideas को share कर आ सकते हैं, computer के ग्राफिकली उसको दिखा सकते हैं, semi structured and unstructured decision making, मतलब क्या है, हम जो decision making करने जा रहे हैं, वो कितने हग तक successful होगी, इस decision making system में, artificial intelligence को calculate करके उसका percentage भी दिखा देती है, साथ साथ उसकी working भी द जैसा होगा, जैसा Iron Man movie में जार्विस करके दिखाता है, same, वैसा ही, बोल सकते हैं, कुछ हद तक, चालबता है advance नहीं लेकर, कुछ हद तक वैसा ही, encourage learning and training, यह हमारी छमताओं को भी बढ़ाता है, हमें नई-नेचीजे सिखाता है, और एक तरीके से trend भी करता है, दो तरह के decision making होती है, support system में, पहला होता है model based, दूसरा होता है data based, अब मैं या पर दो पाइंट को समझता पड़ेगा, पहला तो database, जहां पर हमारा records रखा हुआ है, सारा information की form, मतलब user की entity, हमने जो चीज बनाई है, उस पर क्या क्या चीजे लगी है, उन सब की proper information category wise हमारी updated है, एक होता ह model based, जहां पर information तो नहीं है उतनी, लेकिन जो structure वो है, मान लीजे मैं example देता हूँ कि एक car है, उस car के क्या-क्या feature से उसमें कैसा engine लगा है, कितनी उसकी power है, क्या सब है, सारी detailing, उसका चेचे संबर, फ़ला रबागा, वो database में store है, लेकिन car का model उसका देखने में हुलिया, उ उसके एक पार्ट जो शो कर रहा है, वो model शो कर रहा है, यह अंतरे दोनों में, तो दो तरह की decision में code होती है, एक model based, एक data based, model based में हम लोगो graphically structure लिखता है, जिसमें हम लोग problem को analyze करते हैं और solve कर देते हैं, दूसरे case में database में information लिखती है, अगर हमारी information में करी चूप हो रह प्रॉब्लम आते ही कि आखेकार problem कहां से अकर हो रही है, किसी database से अकर हो रही है, model से अकर हो रही है, इसलिए तो decision support system अच्छा है, उसके बाद में आता है हमारा components क्या-क्या होते हैं, अब सबसे आप ही में लोग इसको समझेंगे, इसका लोग समझेंगे, component क्या-क्या होते देके तीन चीजी होती है, एक DSS database, एक DSS software system, एक DSS user interface, decision support system में user आया, उसको problem को solve करना है, उसने लिया DSS software system का इस्तिमाल, उसने software के थूस में एंटर की, graphically सब कुछ देखा, उसका model बनाया और सब समझेंगे, और साथ ही साथ जिसकी information सारी निकाली, क्योंगो उसने किससे न लिया, ग्राफिकल ही देखा, डाटाबेस से सारी से मैच कि अगर कोई problem आई तो उसको solve करने के लिए आगी हुआ है, इससे क्या होता है, problem बहुत आसानी solve होती है, अब देखिये, इसमें क्या है, हमारा एक manager है user, जिसको problem का पता चला, वो user interface पे गया, जहां से user knowledge management system से जाता किया, और इस पूरे system ने other computer-based systems भी किया, अब इसको कैसे समझे, एक, माननीचे, car का example ले लगता हूँगा, फिर से, एक car है, उसमें कुछ problem आई, data manager ने उसको समझा, वो user interface में गया, problem को solve करने के लिए, पहले उसने उसका model बनाया, car का, model management से, फिर उसने उसके सारी detailing को बढ data management की मदद से, जो data मौझूद था, उससे तो किया ही, बात में उसको बाहर से external data, internal data लेना पड़ा, तो उसने उस data को भी लिया, उसके knowledge management से AI की मदद से solutions को पता करना शुनू किया, तो सबसे पहले उसने knowledge management की मदद से model management को चेकिया, कि क्या problem आ रही है, उससे जो पता चला, तो उसने data management से confirm कि data management में कोई problem तो नहीं आ रही है, जब यह सब समझ में आ गया, तो उसने other based system computer से contact किया, कि इस problem को कैसे solve किया, जाए, यह इसका पूरा इस चैनल decision support system का, जिस तरीके से यह काम करता है, तो यह video पूरा decision support system में था, मुझे लगता आपको बहुत अच्छे सकते हैं, और भी कई सारे computer waste आ रही है, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए, bye bye, thank you, have a nice day.